नमस्कार साथियों, result guru पर आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। जितने भी साथी हैं एक बार सभी मिलकर के सेशन को अच्छे से लाइक शेयर कर देंगे और जुड़ जाएंगे आज के सेशन में। आज अपन बात करने वाले CTET के ही बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर, जो मैं आप लोगों को एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है उन्हीं के आधार पर, और जो कल मैंने आपको थ्योरी करवाई थी उनके आधार पर जितने प्रश्न आपके बनते हैं उन सभी प्रश्नों का अपन क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो जितने भी साथी हैं, आज का पहला प्रश्न मैंने स्क्रीन पे लगा दिया है। क्या कह रहा है कि तीन अंकों की अधिकतम और न्यूनतम संख्याओं का अंतर पूछ रहा है। तीन संख्याओं की अधिकतम और न्यूनतम संख्याओं का क्या पूछ रहा है, अंतर पूछ रहा है। तो यहां पर तीन अंकों की अधिकतम संख्या कितनी होती है, बोले सर नौ सौ निन्यानवे, और तीन अंकों की छोटी संख्या बोले सर सौ। अगर मैं अंतर निकालता हूं तो कितना आया, बोले सर आठ सौ निन्यानवे हमारे प्रश्न का आंसर होगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, करेक्ट आंसर होगा। इस प्रकार के CTET में आप लोगों के प्रश्न पूछता है। अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है नेक्स्ट, कि छब्बीस को एक बटा दो से भाग दीजिए तथा फिर इसमें तीस जोड़िए, इस परिणाम में से पैंतीस को घटाइए। पहले क्या कर रहा है, छब्बीस को एक बटा दो से भाग कर रहा है, छब्बीस का एक बटा दो, ये दो कहां चला जाएगा, बोले सर छब्बीस के पास चला जाएगा। छब्बीस को दो से मल्टीप्लाई किया कितना हो गया, बोले सर बावन हो गया। भाई छब्बीस को अगर मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूं, सिंपल सी बात है, बावन हो गया। अब क्या कह रहा है कि तीस जोड़िए, बावन में मैंने तीस जोड़ दिया, और फिर कह रहा है कि पैंतीस को घटाइए। मुझे एक चीज बताओ, यहां पर तीस जोड़ोगे फिर पैंतीस घटाओगे तो डायरेक्ट पांच जोड़ दो ना, बावन और पांच कितना हो जाएगा, बोले सर बावन में से पांच घटाओ कितना आएगा, फोर्टी सेवन हमारे प्रश्न का आंसर आ जाएगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है, यानी कि C option is the right answer हो जाएगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। हाँ या ना। अगला प्रश्न देखो मैं स्क्रीन पे लगा रहा हूं, जितने बालक बालिकाएं देख रहे हैं सभी सुन रहे हैं, एक बार मुझे इस प्रश्न का कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ आंसर क्या होगा। बोले sir four five seven nine plus x plus three eight nine five बराबर नौ हजार नब्बे है, तो एक्स का मान ज्ञात करो। इन दोनों वैल्यू को जोड़ के यहां से घटा दो, फोर फाइव सेवन नाइन, देखो नौ और पांच चौदह, दस और सात सत्रह, कितना बोले गुरुजी, नौ और पांच चौदह, सात और एक आठ, चौरासी सौ चौहत्तर को इसमें से क्या कर दो, घटा दो, प्रश्न का आंसर आ जाएगा भाई।
कितना आया? बोले गुरुजी छह। यहां पर कितना? बोले गुरुजी एक। यहां पर कितना? बोले गुरुजी दस में से चार गया छह, छह सौ सोलह आपके पास में कहीं आ रहा है कि ऑप्शन? बोले sir D answer is the right answer हो जाएगा, जो हमारे प्रश्न का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न मुझे बताओ क्या कह रहा है नेक्स्ट। इक्यावन और सौ के बीच कितने अभाज्य युग्म हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इक्यावन और सौ के बीच में कितने अभाज्य युग्म है? देखो अगर मैं अभाज्य युग्म की बात करता हूं तो अभाज्य युग्म वो होता है जो आपका प्राइम नंबर होता है, और दो अभाज्य संख्याओं के बीच का अंतर कितना होना चाहिए? दो होना चाहिए। वो हमेशा क्या होता है? अभाज्य युग्म होता है। तो पहला तो आपका है बोले सर उनसठ और इकसठ, देखो दोनों के बीच में क्या है? दो का अंतर है। उसके बाद में आपका इकहत्तर और तिहत्तर, देखो दोनों के बीच में दो का अंतर है। तो इक्यावन और सौ के बीच में केवल दो अभाज्य युग्म होते हैं। प्रश्न का बिल्कुल कई बार नहीं हजार बार पूछ चुका है प्रश्न, थोड़ा सा गौर फरमा लेना कि इक्यावन से सौ के बीच में केवल दो अभाज्य युग्म होते हैं, एक तो उनसठ और इकसठ, दो का अंतर है, एक इकहत्तर और तिहत्तर, तो कितना अंतर है? वहां पर भी दो का अंतर है। तो हमेशा इक्यावन और सौ के बीच में कितने अभाज्य युग्म है? दो अभाज्य युग्म है। तो प्रश्न का आंसर बी खत्म। अगला बताओ, दो संख्याओं का एलसीएम उनके एचसीएफ का 20 गुणा है तथा एलसीएम प्लस एचसीएफ 2520 है, तो एलसीएम और एचसीएफ का अंतर क्या होगा बताओ। एचसीएफ का कितना गुणा है? बोले सर 20 गुणा है। बताओ भाई, अगर इसको एक को x मान लेते हैं तो ये क्या हो गया? बोले सर 20x हो गया। और इनका क्या दे रखा है? बोले सर एलसीएम प्लस एचसीएफ कितना दे रखा है? 2520 दे रखा है। तो यहां पर कितना बोले गुरुजी x प्लस बीस एक्स बराबर कितना बोले सर 2520 आ गया। 20 और एक कितना हो गया 21x बराबर 2520 आ गया। मुझे एक बात बताओ, अगर मैं 21 का भाग इसमें लगाता हूं 2520 में तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? बोले सर 120 बार चला जाएगा। अब प्रश्न क्या कह रहा है कि एलसीएम और एचसीएफ का अंतर क्या होगा? भाई एलसीएम तो आपके पास में x की वैल्यू कितनी आ गई? बोले गुरुजी x की वैल्यू 120 है, तो एचसीएफ आपका 120 हो जाएगा। एलसीएम को मान लेते हैं या इसको मान लो एचसीएफ, इसको x मान लेते हैं, इसको 20x मान लेते हैं। कितना बोले गुरुजी एचसीएफ हमारा आ गया, तो यहां पर 20 गुणा में क्या करूंगा 120 और माइनस का कितना बोले गुरुजी 120, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस सौ, माइनस का 120। अगर यहां पर तेईस सौ भाई कितना 2280, इन दोनों के बीच का अंतर करता हूं तो कितना आता है 2280 मेरे प्रश्न का आंसर आ जाता है, जो कि प्रश्न का क्या है एक करेक्ट आंसर है। तो हमारे प्रश्न का आंसर आ गया 2280, जो कि क्वेश्चन का क्या है एक सिंपल से सिंपल प्रश्न आप लोगों के एग्जाम में पूछता है, कोई बड़े पहाड़ वाले क्वेश्चन नहीं पूछता है। फिर भी न जाने पता नहीं आप लोग क्यों परेशान रहते हैं। बोले गुरुजी मैं आखिर तीस मासू तीस नंबर आऊंगा को ना आऊं। मैंने कह दिया बेटा कि पूरे में से पूरे नंबर लाने का एक ही उपाय है, रेगुलरिटी। अगर वो आप लोगों में है तो आप लोग ला सकते हैं पूरे तीस में से तीस। अगला प्रश्न बताओ क्या कह रहे हैं। अंक आठ, एक और सात के उपयोग से बनाई जा सकने वाली चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, जबकि इन अंकों में से कोई एक अंक दो बार प्रकट हो सकता है, निम्न में से वो कौन सी संख्या है? क्वेश्चन नंबर छह। आठ एक सात के उपयोग से बनाई जा सकने वाली चार अंकों की संख्या सबसे बड़ी संख्या, जबकि इन अंकों में से कोई एक अंक दो बार प्रकट हो सकता है, तो आठ एक और सात से बनाई जा सकने वाली एक अंक दो बार प्रकट हो रहा है, तो आठ सबसे बड़ी संख्या है, सात दो बार प्रकट हो गया और एक यहां पर आपको दिख रहा है, तो कितना? बोले सर डबल एट सेवन वन हमारे प्रश्न का आंसर हो जाएगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, करेक्ट आंसर है। अगला देखो भाई, सभी दिशाओं में अनंत विस्तृत एक सपाट पृष्ठ निम्न रूप में जाना जाता है, तो वो कौन सा है? बिंदु है, रेखा है, समतल है, रेखाखंड है। क्वेश्चन नंबर सात का जवाब देंगे सारे बालक बालिकाएं। सभी दिशाओं में अनंत है विस्तृत एक सपाट पृष्ठ निम्न रूप से जाना जाता है। बोले गुरुजी खींचे जाओ खींचे जाओ, बिको नाम का ही है, रेखा है। वो रेखा नहीं जो आप लोग सोच रहे हैं, <laughs> वो रेखा नहीं बेटा। अगला देखो भाई, किसी त्रिभुजीय आधार के प्रिज्म में कितने शीर्ष होते हैं? क्वेश्चन नंबर आठ का जवाब देंगे सारे बालक बालिकाएं। हाँ सबको पता है, किसी त्रिभुजीय आधार के प्रिज्म में कितने शीर्ष होते हैं? बोले सर छह शीर्ष होते हैं, कई बार नहीं हजार बार पूछा जा चुका है प्रश्न। पर मान लो थोड़ा थोड़ा गौर कर लो, अभी भी मौका है, सुधर जाओ। अगर मौका हाथ से निकल गया दोबारा नहीं आएगा। किसी शंकु का पार्श्व दर से निम्न रूप से प्रकट होता है, त्रिभुज, वर्त, आयत और वर्ग। बताओ भाई क्वेश्चन नंबर नौ बताओ। बोले सर किसी शंकु का पार्श्व दर से निम्न रूप से प्रकट होता है तो क्या होता है? बोले सर शंकु है, ये आपका क्या है? बोले सर शंकु है। ये इसका अंदर का जो निकल के आता है पार्श्व दर से, तो वो किसके आकार का होता है? बोले सर त्रिभुज के आकार का होता है। तो प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? पहला ही ऑप्शन हमारे प्रश्न का आंसर हो जाएगा। क्लियर? क्या कह रहा है, किसी पात्र में 35 लीटर पांच सौ पांच सौ साठ मिलीलीटर तेल है, यदि इसमें 875 मिलीलीटर तेल और मिला दिया जाए तो मिश्रण में कुल मात्रा कितना होगी? बोले सर पैंतीस पॉइंट पांच सौ साठ कितना? बोले सर 875। इसमें यदि इसमें 875 मिला रहा है केवल, तो जोड़ दो भाई कितना? बोले गुरुजी पांच छह से बारह और एक तेरह, आठ और एक नौ और पांच चौदह, कितना? बोले गुरुजी छत्तीस चार सौ पैंतीस, छत्तीस चार सौ पैंतीस। प्रश्न का आंसर पहला ही ऑप्शन हो जाएगा, जो कि हमारे प्रश्न का क्या है, करेक्ट आंसर। अगला देखो भाई, किसी स्कूल में अध्ययन सवा नौ ए एम पर प्रारंभ हुआ तथा मध्य अवकाश बारह पचपन पी एम पर हुआ था, तो मध्य अवकाश तक अध्ययन नियम समय कितना था? बोले सर बारह पचपन में से क्या कर दूंगा, नौ बज करके पंद्रह मिनट को घटा दूंगा, यही करना पड़ेगा। बोले गुरुजी जीरो चार कितना? बोले गुरुजी तीन घंटे चालीस मिनट का काम हुआ, तीन घंटे चालीस मिनट का काम हुआ, तो प्रश्न का आंसर क्या हो गया अभी? अरे यार ऐसे प्रश्न आप लोगों के CTET में पूछता है, फिर भी आप लोग बताएं ऐसे निराश हैं कि पूछो मत। सोने के गले के एक हार का भार सात ग्राम छह डीजी तीन सीजी आठ एमजी है, यदि इसमें तीन डीजी एक सीजी, देखो यहां पर जी डी जी डी इनको उठा दो, सात छह तीन आठ। इसमें क्या करता है कि भौतिक महत्व मोहनी में, हार में सोने का भार क्या है, यदि इसमें तीन डीजी एक दो भार के मोती है, तो भाई जब सोने का भार पूछ रहा तो क्या करना पड़ेगा? बोले गुरुजी मामलो सेट करना पड़ेगा। हाँ तो क्या दे रखा है? बोले सर तीन डीजी दे रखा है, तो डीजी वाले के सामने रख दो। बोले सर तीन एक और तीन घटा दो भाई इनमें से। जब किसकी पूछ रहा, पांच में से तीन गया, आठ में से पांच, आठ में से तीन गया तो पांच आया, ये दो आया, ये तीन आया, ये सात का सात आया, सात तीन दो पांच, सात तीन दो पांच का मतलब बी आंसर क्या हो जाएगा? सात तीन दो पांच का मतलब बी आंसर। अगला देखो भाई कि ग्यारह इंटू तेरह बराबर बारह का स्क्वायर माइनस एक है, पंद्रह इंटू सत्रह बराबर सोलह का स्क्वायर माइनस एक है, तीस इंटू बत्तीस बराबर इकतीस का स्क्वायर माइनस एक है। अब यहां पर क्या है कि छियालीस बराबर में माइनस का एक करूं तो कितना आएगा बताओ भाई।
यह कैसे होगा? बोले सर 12 इंटू तेरह का अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो 12 का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस माइनस का एक आता है। अगर 11 इंटू तेरह का भी मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे पास में कितना आता है? बोले सर एक सौ तैंतालीस आता है। अब इसी प्रकार यहां पर 16 का स्क्वायर माइनस एक, तो यहां पर भी क्या करना पड़ेगा आपको? बोले गुरुजी चौवालीस इंटू छियालीस कर दो और 45 का स्क्वायर माइनस का एक कर दो, प्रश्न का आंसर आ जाएगा खत्म। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? बोले सर हमारा प्रश्न का आंसर डी हो जाएगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। बताओ भाई हाँ या ना। अगला देखो फटाफट लगाइए भाई आज प्रश्न। प्रथम दस विषय विषय अभाज्य संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्रथम दस विषम अभाज्य संख्याओं की बात कर रहे हैं। अभाज्य संख्या बोले सर वही तो है, विषम की बात कर रहा है, प्रथम संख्या भी आपकी विषम आनी चाहिए, जबकि आपको पता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है, लेकिन यहां पर क्या कह रहा है कि प्रथम दस विषम अभाज्य संख्या, तो तीन पांच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस इकतीस हो गई रे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, और भाग लगाओ भाई साहब इसमें किसका? बोले गुरुजी दस का। अगर सबका योग करता हूं एक और नौ दस और तीन तेरह, तेरह और नौ, बोले गुरुजी बाईस, बाईस और सात, बोले गुरुजी बाईस और सात उनतीस, उनतीस और तीस बत्तीस, बत्तीस और एक तैतीस, तैतीस और सात चालीस, चालीस और पांच पैंतालीस, पैंतालीस और तीन, बोले गुरुजी अड़तालीस आठ, सात और दो नौ, नौ और दो ग्यारह और एक बारह, तेरह चौदह पंद्रह, एक सौ अट्ठावन आया। और भाग लगाया दस का कितना? बोले सर पंद्रह पॉइंट आठ आया। हमारे प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? पंद्रह पॉइंट आठ हमारे प्रश्न का मतलब B answer is the right answer हो जाएगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, करेक्ट आंसर है। अगला बताओ भाई कि सात एक तीन छह पांच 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 जीरो आठ, ये क्या कह रहा है कि गणित के एक टेस्ट में तीस विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंक नीचे दिए गए, पांच से अधिक या उसके बराबर अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या। यहां पर यह फाइंड करना है कि पांच से अधिक या पांच के बराबर वाले कितने विद्यार्थी हैं, कि पांच से अधिक या उसके बराबर अंक वाले। गिन लो भाई। बोले गुरुजी एक तो हो गया सात, एक हो गया छह, पांच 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 है ही, सात आठ नौ पांच आठ आठ दस दस आठ छह छह आठ नौ और कितना यही है भाई। काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। हमारे प्रश्न का आंसर आ गया, A answer is the right answer, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न बताओ जी भाई, आ गया अपना पेडागोजी का मामला। देखो कितनी जल्दी स्टार्ट है मामला सेट करने में, ज्यादा समय लगा ही नहीं है।
बताओ भाई सारे के सारे बालक, एक बार जितने भी साथी हैं सारे मिलकर सेशन को लाइक शेयर करो और एक बार बिल्कुल सेशन को अच्छे से शेयर भी कर देंगे भाई। तब तक मैं पानी का गुटक ले लेता हूं, हैं? गणित चिंतन आधारित है प्रक्रियात्मक प्रवाह पर, अंतर्बोध, अंतर्ज्ञान एवं अवलोकन पर, तर्क एवं अवलोकन पर, तर्क एवं विवेचन पर। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर देंगे। मुझे तो तर्क और विवेचन के ऊपर लगता, आपका क्या है, आपका आंसर क्या है? बोले गुरुजी मां को आंसर भी यही हुआ, लो तर्क और किसके ऊपर है, विवेचन ने तो प्रक्रिया प्रक्रियात्मक प्रवाह के ऊपर, गणितीय चिंतन की बात कर रहा तो तर्क एवं विवेचन पर होगा। <clears throat> किस पर होगा? अगला बताओ भाई क्वेश्चन नंबर 17, चार के गुणन पहाड़े का शिक्षण करते हुए एक शिक्षक ने दो के पहाड़े का निम्न प्रकार से उपयोग किया। चार बार दो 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 और दो बार दो का दो गुणा, चार बार तीन और दो बार तीन का दुगुना, और इसी प्रकार शिक्षक का उद्देश्य है। क्या उद्देश्य है भाई शिक्षक का? बोले सर सत्रह के अंदर हम बात करें तो अपने गणितीय योग्यता दर्शाना। नहीं मेरे भाई, गणितीय योग्यता उसको पता है कि बच्चों को किस प्रकार सेटिस्फाई करना है। दुगने की अवधारणा का परिचय देना नहीं भाई। पहाड़े शीघ्र सीखने के लिए गणितीय युक्तियों का उपयोग करने के लिए विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना नहीं, इसका आंसर तो डी होगा। विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान का उपयोग कर नवीन अवधारणाओं के विकास हेतु प्रतिमानों और संबंधों का उपयोग करना, प्रश्न का आंसर डी होगा। हमारे प्रश्न का answer D answer is the right answer हो जाएगा मेरे भाई, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आपके सामने लगा रहा हूं स्क्रीन पर कि चार के गुणन पहाड़े का शिक्षण करते हुए शिक्षक ने दो के पहाड़े का निम्न प्रकार उपयोग किया। चार बार दो दो इसका योग करते हैं आठ, दो बार तो उसने दो का दो गुणा, बोले सर दो बार दो का दो गुणा तो दो इंटू दो कितना होता है? बोले सर देखो ये भी चार ही होता है ये भी चार ही होता है। अब चार बार तीन तो कितना? बोले सर बारह, तो यहां पर दो बार तीन का दो गुणा कितना? बोले गुरुजी तीन दूनी छह, तीन दूनी छह, ये भी तो बारह ही होता है। चार का पहाड़ा चार आठ बारह सोलह। इस प्रकार शिक्षक विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान का उपयोग कर नवीन अवधारणाओं के विकास हेतु प्रतिमानों और संबंधों का उपयोग कर रहा है। अगला देखो अठारह नंबर क्या कह रहा है, <clears throat> पढ़ो। एक छात्र के पास भिन्न की अवधारणा है, वह परिमेय संख्या की अवधारणा को भिन्न से जोड़कर आसानी से समझ सकता है। पियाजे के अनुसार कौन सी संज्ञानात्मक प्रक्रिया इसके लिए उत्तरदायी है? क्वेश्चन नंबर 18 को जवाब देला भाई सारा का सारा मिलकर के। ये आत्मसात मचान बिल्कुल ये किससे है? एसिमिलेशन से है। आत्मसात, नोट कर लेना भाई। एक छात्र के पास भिन्न की अवधारणा है, वह परिमेय संख्या की अवधारणा को भिन्न से जोड़कर आसानी से समझ सकता है। पियाजे के अनुसार कौन सी संज्ञानात्मक प्रक्रिया इसके लिए उत्तरदायी है? तो इसके लिए कौन सी उत्तरदायी है? बोले सर ये आत्मसात करना, एसिमिलेशन करना, ये किसके लिए है? जो, जो पियाजे वाला है उसके लिए है। अगला देखो भाई, पियाजे के अनुसार अनुकूलन की संपूर्ण प्रक्रिया दो उपक्रमों में बांटा गया, आत्मसातकरण और समाविष्टीकरण। आत्मसातकरण पियाजे के अनुसार ये एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें बालक किसी समस्या का समाधान करने के लिए पहले सीखी हुई योजना या मानसिक प्रक्रियाओं का सहारा लेता है। उपयुक्त प्रश्न अनुसार एक छात्र के पास भिन्न की अवधारणा है, वह परिमेय संख्या की अवधारणा को भिन्न से जोड़कर आसानी से आत्मसात कर सकता है। पियाजे के अनुसार यह संज्ञानात्मक प्रक्रिया की आत्मसात की अनुकूलन प्रक्रिया है। ये लो मेरे भाई, अगला देखो क्वेश्चन नंबर 19 कि कक्षा चार का एक विद्यार्थी दो अंकों की संख्या को गुणा करने में सक्षम नहीं, शिक्षक शिक्षिका का कौन सा तरीका युक्ति बच्चे को दो अंकों की संख्या की गुणा सिखाने के लिए सर्वोत्तम होगा? उसे विद्यार्थियों को पहले गुणन सारणी पहाड़े याद करवाने चाहिए भाई, तब थोड़ी सीख पाएगा बच्चा। दो संख्याओं को गुणा करने के लिए उसे विद्यार्थियों को कैलकुलेटर गणन यंत्र का उपयोग करने के लिए गलत बात कह रहा है भाई ये तो। वह पहले एक अंकीय संख्या को गुणा करने में विद्यार्थी को पहले जब अपन बात करते हैं तो पहले बेसिक चीजें सीखनी होती है। अगर अपन बेसिक कॉन्सेप्ट सीख जाते हैं उसके बाद तो भले कितना बड़ा प्रश्न दे दो, हमें उसका नॉलेज हो जाता है कि इस प्रकार होगा, इस डायरेक्शन में जाएंगे तो हम इस प्रकार आगे जाएंगे। तो यहां पर भी वही बात कह रहा है कि वह पहले एक अंकीय संख्या की गुणा करने में विद्यार्थियों की मदद करे, तत्पश्चात दो अंकीय संख्याओं की गुणा सीखने में ह्यूरिस्टिक्स का उपयोग करे। प्रश्न का आंसर सी होगा न डी होगा। श्यामपट वाला मामला जहां पर आ जाता है, ये समझ लेना वहां पर हमेशा गलती होता है। समझे मेरी बात को? अगला प्रश्न बताओ भाई कि कक्षा चार का एक विद्यार्थी दो अंकों की संख्या को गुणा करने में सक्षम नहीं है। इस अवस्था में एक शिक्षक के दो अंकों की संख्या का गुणा सिखाने का सर्वोत्तम उपाय है कि शिक्षक पहले एक अंकीय संख्या की गुणा करने में विद्यार्थियों की मदद करे, तत्पश्चात दो अंकीय संख्याओं की गुणा सिखाने में ह्यूरिस्टिक्स का विधि का उपयोग करे। अगला देखो क्वेश्चन नंबर 20 बताओ भाई, सारा का सारा साथी आंसर देला क्वेश्चन नंबर 20 का भी कि बस संख्या 75 सेंट्रल मार्केट जाती है, यहां संख्या का उपयोग अभिहित अंकित है। मैंने बताया भी होगा आपको कि जहां पर अंकित होता है, जैसे किसी वस्तु की एमआरपी जहां पर जो अंकित होती है, हम उतना ही तो उसे पैसा देते हैं।
किसी भी वस्तु के ऊपर मार्क प्राइस जो लगा होता है, टैग लगा होता है, बोले सर ये वस्तु पिचहत्तर की है तो हम पिचहत्तर ही तो करते हैं, तो यहाँ पर भी इसको कि बस संख्या पिचहत्तर सेंट्रल मार्केट जाती है, यहाँ संख्या का उपयोग क्या है? बोले सर संख्या का अंकित उपयोग है, अभिहित है। ये क्या है? अभिहित है। गणन कर्म सूचक कर्मिक ये नहीं होगा मेरे भाई। क्यों होगा देख लो कि बस संख्या पिचहत्तर सेंट्रल मार्केट जाती है, वो यह संख्या अभिहित अंकित उपयोग है। जैसे एक नाम मात्र संख्या एक संख्या जिसका उपयोग किसी व्यक्ति या वस्तु की पहचान करने के लिए किया जाता है, वस्तु मूल्य या मात्रा को निरूपित करने के लिए नहीं। नाम मात्र संख्या के उदाहरण रेसिंग कार पर अंकित संख्या, एक फुटबॉल खिलाड़ी के शर्ट के पीछे अंकित संख्या आदि। अभिहित अंकित का अर्थ है किसी विशेष नाम के पुकारा जाने वाले संशोधित नाम के मात्र। अगला बताओ भाई, कक्षा पांच के एक विद्यार्थी को जब 400 लिखने के लिए कहा जाता है तो वह 4002 लिखता, उसी प्रकार 608 को 6008 लिखता है, लिखती है। इस भ्रांति का सर्वाधिक उपयुक्त स्पष्टीकरण क्या है? क्वेश्चन नंबर 21, अपना आख्या का सामान्य छह भाई और बताओ आंसर के। बोले सर बच्चा साधारणतः लापरवाह है, लापरवाह की कोई बात नहीं इसमें, बच्चा साधारणतः बच्चा वही लिखता है जैसा हम सुनता है। नहीं मेरे भाई, लिखेगा ऐसे कैसे? बच्चे को स्थानीय मान प्रणाली का पूर्ण समझ नहीं है, ये बात सही है भाई। बच्चे को स्थानीय मान प्रणाली की जो सूझ है वो पूरी तरीके से उसको नॉलेज नहीं कि भाई इसका जो सूचना प्रणाली जो होता है, कह रहा है कि यहाँ पर बच्चा की साधारणतः बच्चा वही लिखता है कि बच्चे को स्थानीय मान प्रणाली की समझ नहीं है, उनको अंकों की समझ नहीं है कि अंकों को किस प्रकार लिखते हैं, उसको केवल बोल दिया जीरो कार, इसका कोई फर्क उसको समझ में नहीं आ रहा था। अगली बात देखो, इसमें क्या कक्षा पांच के विद्यार्थी को जब 400 लिखने के लिए कहा जाता है तो वो 4002 लिखता है, उसी प्रकार 608 को 6008 लिखता है। इस भ्रांति का सर्वाधिक उपयुक्त कारण बच्चे की स्थानीय मान प्रणाली की पूर्ण समझ नहीं है। क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22, शिक्षक एक आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए सूत्र देता है और बच्चों को भिन्न भिन्न आयताकार कट आउट का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए कहता है। शिक्षक उपयोग कर रहा है निगमनात्मक विधि का। किस विधि का कर रहा है? बोले सर शिक्षक यूज कर रहा है निगमनात्मक विधि का, उपयोग कर रहा है वो निगमनात्मक विधि का। तो पर्सन का आंसर क्या होगा? बोले sir B answer is the right answer होगा। क्यों होगा वो भी जान लो। शिक्षक एक आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए सूत्र देना और बच्चों को भिन्न भिन्न आयताकार कट आउट क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए कहना शिक्षक द्वारा निगमनात्मक विधि का उपयोग किया जा रहा है। निगमनात्मक विधि, इस शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक बालकों के सामने पहले किसी सामान्य नियम को प्रस्तुत करता है, तत्पश्चात उस नियम की सत्यता की प्रमाणित प्रमाणित करने के लिए विभिन्न उदाहरणों का प्रयोग करता है। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर तेईस, बताओ भाई क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर क्या होगा? जितने भी साथी देख रहे हैं सुन रहे हैं।
कि जेनेट अपनी कक्षा में बहुभुज के कई उदाहरण एवं गैर उदाहरण देती है। वह गणितीय शब्द संग्रह का उपयोग करती है और विद्यार्थियों को परिचर्चा में संलग्न रखती है। उनके पास बच्चों द्वारा की गई त्रुटियां और उनके वैकल्पिक अवधारणाओं का भी ज्ञान है। निम्नलिखित में कौन सा एक गणित शिक्षक के रूप में जेनेट के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? बताओ भाई क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर दो सारे वाला। क्या उसे शिक्षा शास्त्रीय विषय वस्तु का ज्ञान है? जेनेट वाला मामला कह रहा है कि गणित शिक्षक के उसे केवल विषय वस्तु का ज्ञान है? नहीं भाई। उसे गणितीय त्रुटि की समझ है? नहीं भाई। उसे पाठ्यक्रम का ज्ञान है? भाई उसका पूरा ज्ञान है। क्या कह रहा है? उसे शिक्षा शास्त्रीय विषय वस्तु का ज्ञान है। तो हमारे प्रश्न का आंसर हो जाएगा A answer is the right answer, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। बताओ भाई अगला प्रश्न देखो, क्यों शिक्षण कार्य की प्रक्रिया का संपूर्ण अध्ययन शिक्षा शास्त्रीय शिक्षण शास्त्र कहलाता है, शास्त्र कहलाता है। इसमें अध्यापन की शैली की या नीतियों का अध्ययन किया जाता है। शिक्षक अध्यापन कार्य करते समय इस बात का ध्यान रखता है कि बच्चों को अधिक से अधिक समझ में आए। उपयुक्त प्रश्न अनुसार गणित शिक्षिका के रूप में जेनेट के लिए सर्वाधिक उपयुक्त तर्क है कि उसे शिक्षा शास्त्रीय विषय वस्तु का क्या है, ज्ञान है। चौबीस नंबर बताओ भाई प्रश्न। एक संरचनावादी कक्षा में गणित का एक शिक्षक शिक्षक शिक्षण एवं अधिगम प्रक्रियाओं में सुधार कर सकता है। कक्षाई प्रक्रियाओं पर मनन कर, अभ्यास के लिए अधिक प्रश्न देकर, केवल योगात्मक आकलन पर ध्यान केंद्रित करना, होनहार विद्यार्थियों की पहचान कर उन्हें प्रतियोगात्मक परीक्षाओं के लिए तैयार करना। तो कौन सा आंसर होगा? बोले गुरुजी कक्षा प्रक्रियाओं पर मनन करके होगा, न तो इसमें अभ्यास के लिए अधिक प्रश्न देकर करना और केवल योगात्मक आकलन पर ध्यान केंद्रित करना और होनहार विद्यार्थी की पहचान कर उन्होंने प्रतियोगात्मक परीक्षाओं के लिए तैयार करना। तो हमारे प्रश्न का आंसर तो पहला ही हो जाएगा कि एक रचनावादी कक्षा में गणित का एक शिक्षक शिक्षण शिक्षण एवं अधिगम प्रक्रियाओं में सुधार कर सकता हो, तो वो किसमें कर सकता है? कक्षाई प्रक्रियाओं पर मनन करके कर सकता है। क्यों कर सकता है वो भी जान लेते हैं। एक संरचनावादी कक्षा में गणित का एक शिक्षक शिक्षण एवं अधिगम प्रक्रिया में सुधार कर सकता है जब वह कक्षा प्रक्रियाओं पर मनन करे, उसमें व्याप्त कमियों का पता लगाए। अगला बताओ भाई क्वेश्चन नंबर पच्चीस बताओ भाई।
राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर गणित में शिक्षण और अधिगम विधियां केंद्रित होनी चाहिए। तो पहला ऑप्शन आपके सामने है गणित में विभिन्न प्रतिमानों की खोज पर। बिल्कुल भाई साहब, पहलो मामलो ठीक बैठ में। शिक्षार्थियों में अनुमान एवं सन्निकटन के कौशलों के विकास पर, बिल्कुल भाई साहब है। सी क्या कह रहा है कि अधिगम की अनौपचारिक विधियां जैसे खेल, पहेली हल करने इत्यादि में, बिल्कुल भाई साहब। परिशुद्ध समस्या समाधान पर गलत भाई साहब। तो हमारे प्रश्न का आंसर ए, बी और सी होगा, जो कि हमारे प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हमारे प्रश्न का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई। नहीं समझ में आया हो तो दोबारा पूछ लिएगा, अगर समझ में आ गई बात तो बिल्कुल यस या नो बता देना। अगला देखो भाई कि राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर गणित में शिक्षण और अधिगम विधियां निम्न बिंदु पर केंद्रित होनी चाहिए। गणित में विभिन्न प्रतिमानों की खोज पर, शिक्षार्थियों में अनुमान एवं सन्निकटन के कौशलों के विकास पर, अधिगम की अनौपचारिक विद्या जैसे खेल, पहेली, हल इत्यादि पर। गणित का शिक्षण इस प्रकार किया जाना चाहिए कि गणित को विद्यार्थियों के व्यवहारिक जीवन में आसानी से जोड़ा जा सके जा सके। क्वेश्चन नंबर 26 स्क्रीन पर है। बताओ भाई सारे के सारे बालक बालिकाएं जितने भी साथी देख रहे हैं सुन रहे हैं सभी को नमस्कार, राधे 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 राधे। बताओ भाई कि निम्नलिखित में से विभाजन की संकल्पना से संबंधित विभिन्न विविध रचनाएं कौन संरचनाएं कौन सी है? बोले गुरुजी पहली संरचना अपनी क्रमीकरण है, अनुपात समान संभागी और पुनः व्यवस्थित करना। प्रश्न 26 आपके सामने स्क्रीन पर बैठा है। तो मुझे लग रहा है बेटा इसमें केवल और केवल न तो इसका क्रमीकरण होगा और न ही पुनः व्यवस्थित होगा, ये केवल और केवल क्या होगा, अनुपात समान संभागी होगा। प्रश्न का आंसर बी और सी होगा। क्यों होगा वो भी जान लो भाई। गणित में विभाजन एक विशिष्ट राशि को समान भागों में विभाजित करने की प्रक्रिया है। प्रश्न अनुसार विभाजन की संकल्पना से संबंधित विभिन्न संरचनाएं निम्न है। पहला अनुपात, गणित में अनुपात समान प्रकार की दो संख्याओं के बीच के संबंध को कहते हैं। समान संभागी किसी संख्या या वस्तु के संग्रह के छोटे और बराबर समूह में विभाजित करना समान बंटवारा कहलाता है। दो भाइयों के बीच में जब बंटवारा होता है तो आजू बाजू वाले नहीं बैठते हैं, रिश्तेदार वाले बैठते हैं। जो समझदार भाई होता है वो तो भाई के भाई बैठ के कर लेते हैं, जो असमझदार होते हैं उनके बीच में रिश्तेदार आते हैं। जो बंटवारा पहले हो रहा था उनके प्रॉफिट में था, जब रिश्तेदार आते हैं तो भाई साहब वही बंटवारा जाता है नुकसान में, पता ही नहीं उस बंटवारे को लेके कहाँ पर जाते हैं।
वो इस प्रकार डाइवर्ट कर देते हैं। अगर दो भाई आपस में बैठ रहे हैं और दो भाइयों के बीच में अगर लड़ाई भी हो गई, झगड़ा भी होता है, सब में होता है, किसके नहीं होता है, हर एक परिवार में होता है। लेकिन जहां पर चौधर करने के लिए रिश्तेदार और अड़ोसी पड़ोसी बैठ के, इसका मतलब समझ लेना वो घर क्या है, विनाश के अगले चरम सीमा पर है। अगला देखो सत्ताईस, संख्याई संख्याई कौशल के विकास का अर्थ नहीं होता है। अर्थ जिसका नहीं होता है वो आपसे पूछ रहा भाई, कहीं अर्थ वाला मत निकाल देना। सत्ताईस में बताओ भाई, सत्ताईस देखो यहां पर संख्या और संख्याओं के संक्रियाओं के बारे में ज्ञान, संख्याओं के साथ साथ आकृतियों के बारे में समझ, संख्याओं को रट कर याद करना, ये पकड़ा गया चोर। कौन पकड़ा गया? बोले सर ये पकड़ा गया चोर। चोर कौन है? बोले सर सी फोर चोर है। <laughs> तो चोर होगा इसका आंसर सी। अगला देखो, संख्याई कौशल के विकास का संख्यात्मक सरल गणित अवधारणाओं को समझने की क्षमता से संबंधित संख्याओं और संख्या संक्रियाओं के बारे में ज्ञान, जिसका मतलब यह जानना है कि वे एक दूसरे को किस प्रकार संबंधित है। संख्या के साथ साथ आकृतियों के बारे में समझ, वास्तविक जीवन में आंकड़ों के प्रबंधन के लिए आवश्यक कौशल इत्यादि। तो यहां पर आते संख्याओं को रटकर याद करना संख्याई कौशल का विकास नहीं है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस बताओ भाई, प्राथमिक स्तर के गणित में पाठ्य पुस्तक विविध कविताएं, कहानियां और प्रतिमान संलग्न करती है। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम पाठ्य चर्चा रूपरेखा दो हज़ार पाँच के अनुसार इसके लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त कारण कौन सा है? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपने सामान्य है। बच्चों के लिए गणित की कक्षा को कम उबाऊ बनाना, बच्चों की शब्दावली का विकास करना, गणित की कक्षा में कुछ फुर्सत का समय निकालना, गणित को संदर्भित बनाना और बच्चों के जीवन के अनुभव से जोड़ना। डी फॉर डॉग वाला मामला यहां पर पकड़ा गया। देखो बच्चों के लिए गणित की कक्षा में कम उबाऊ बनाना गलत बात है। बच्चों की शब्दावली का विकास करना नहीं। उपयुक्त कारण पूछा, गणित की कक्षा में कुछ फुर्सत का समय निकालना नहीं। यहां पर कहा है कि गणित को संदर्भित बनाना और बच्चों के जीवन के अनुभव से जोड़ना के प्राथमिक स्तर के गणित की पाठ्य पुस्तकों में विविध कविताएं, कहानियां और प्रतिमान संलग्न करना राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा दो हज़ार पाँच के अनुसार सर्वाधिक उपयुक्त कारण गणित को संदर्भित बनाना और बच्चों के जीवन के अनुभव से जोड़ना। तो क्या होगा मेरे भाई? अगला क्वेश्चन नंबर उनतीस स्क्रीन पर मैंने लगा दिया है। जितने भी साथी देख रहे हैं फटाक से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ आंसर के वह।
क्वेश्चन नंबर उनतीस, कक्षा पांच का एक विद्यार्थी दो अंकों की संख्या का गुणन इस प्रकार करता है कि सत्रह इंटू छब्बीस, तो इसको क्या लिखा है इसने? बोले सर सत्रह इंटू जो छब्बीस था उसके क्या कर दिया टुकड़े, बीस प्लस छह, तो सत्रह को बीस से मल्टीप्लाई किया तीन सौ चालीस और बीस को सत्रह को छह से मल्टीप्लाई किया एक सौ दो, तो टोटल कितना हो गया चार सौ बयालीस। शिक्षक शिक्षिका को इस विद्यार्थी का मूल्यांकन कैसे करना चाहिए? अगला ऑप्शन है पहला कि अध्यापक को इसे शून्य अंक देने चाहिए क्योंकि ये गलत विधि है भाई, शून्य अंक कैसे दे देगा, इसने तो बिल्कुल सही काम किया है। विद्यार्थी ने एक अलग विधि का उपयोग किया इसलिए प्रशंसा करी और पूरे अंक देने चाहिए, बिल्कुल सही बात कर रहा है मेरे भाई। शिक्षक शिक्षिका को कुछ अंक काटने चाहिए क्योंकि उसने एक अलग कलन विधि एल्गोरिथम का उपयोग किया है। नहीं भाई, अंक क्यों काटेगा? शिक्षक शिक्षिका विद्यार्थी को बताए कि उसे उसी विधि का उपयोग करना चाहिए जैसे कक्षा शिक्षण में किया गया था। नहीं भाई, इसका आंसर तो क्या होगा मेरे भाई, उनतीस का आंसर तो बी होगा, कंप्लीट आंसर बी लग रहा है कि विद्यार्थी ने एक अलग विधि का उपयोग किया, एक अलग जगह है मेरे भाई। आप लोग जब अलग से करते हैं ना तो एक टीचर को सबसे बड़ी खुशी होती है कि बच्चा सीख रहा है, मेरे जो जितने छोटे बड़े बड़े भाई बहन हैं वो कुछ यूनिक कर रहे हैं, तो सबसे बड़ी खुशी होगी कि नहीं होगी मेरे भाई? <laughs> दुख की बात नहीं है, सबसे बड़ी खुशी होगी। क्वेश्चन नंबर तीस, कक्षा पांच का एक विद्यार्थी दो अंकों की संख्या का गुणन इस प्रकार करता है कि सत्रह इंटू मैंने बता दिया, शिक्षक को इस विद्यार्थी का मूल्यांकन इस प्रकार करना चाहिए कि विद्यार्थी ने एक अलग विधि का उपयोग किया, इसलिए उसकी प्रशंसा कर उसे पूरे अंक देने का प्रयास करना चाहिए। अगला प्रश्न तीस आपके सामने स्क्रीन पर मैंने लगा दिया है, बताओ भाई सारे के सारे मिलके इस प्रश्न का आंसर कहाँ दोला रहे, कहाँ आंसर दोला रहेगा। गणित पर राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा दो हज़ार पाँच के पत्र के अनुसार लोक कलन विधि की समग्रता की प्रशंसा सराहना बच्चे के गणित के बोध को समर्थ कर सकती है। लोक कलन विधि से क्या अभिप्राय है? लोक गीतों को गाने के लिए कलन विधि का विकास करना गलत बात है। प्राचीन काल में उपयोग की गई कलन विधि नहीं मेरे भाई। पारंपरिक सांस्कृतिक एवं सामाजिक गतिविधियां नहीं। जो लोग औपचारिक रूप से शिक्षित नहीं उनके द्वारा प्रयुक्त की गई मानसिक गणना की विधि। प्रश्न का आंसर क्या होगा? डी आंसर होगा। अगला प्रश्न बताओ, लोक कलन विधि से अभिप्राय जो लोग औपचारिक रूप से शिक्षित नहीं उनके द्वारा प्रयुक्त की गई मानसिक गणना की विधि है। इस प्रकार गणित पर राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा दो हज़ार पाँच के आधार पत्र के अनुसार लोक कलन विधि की प्रशंसा सराहना बच्चे के गणित के बोध को समर्थ कर सकती है।
जैसे जो लोग विद्यालय या कोचिंग संस्थान में नहीं पढ़ रहे और वे गणित या जोड़ घटाना अपने बनाए मानसिक तर्क के द्वारा करते हैं, इस प्रकार की गणना विधियों को बच्चों के समक्ष प्रस्तुत करना चाहिए जिससे इनमें गणनाओं की भी ज्ञान हो सके। प्रश्न नंबर अगला बताओ भाई, इसका तो आंसर सभी दे देंगे। संख्या दस चार सौ सड़सठ में किस अंक का अधिकतम स्थानीय मान है? अगर मैं सात का निकालता हूं तो मेरे भाई सात ही आएगा, छह का निकालता हूं तो साठ आएगा भाई, छह के आगे जितने अंक उतनी जीरो लगा दो। चार का निकालता हूं चार सौ आएगा, जीरो का तो आपको पता ही है जीरो ही आएगा। और अगर इसका निकालता हूं तो कितना बोले गुरुजी, एक और दो और तीन और चार। तो क्या बोले स्थानीय मान किसका? बोले सर एक का सबसे ज्यादा स्थानीय मान है, तो हमारे प्रश्न का ऑप्शन भी कौन सा होगा? बोले sir C answer is the right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो भाई, बीस लीटर दूध को किसी स्कूल के सभी विद्यालय में समान रूप से वितरित है। अरे श्यामा, हाँ, बीस लीटर दूध को किसी स्कूल के सभी विद्यालयों में सभी विद्यार्थियों में समान रूप से वितरित किया गया। यदि प्रत्येक विद्यार्थी को एक बटा चार को लीटर दूध प्राप्त हुआ, यानी कि एक लीटर, एक लीटर का एक बटा चार प्राप्त हुआ, तो ये चार चला जाएगा ऊपर। और भाई साहब दूध कितना था? बोले सर बीस लीटर दूध था, तो बीस सौ के अस्सी। तो विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? बोले गुरुजी विद्यार्थियों की संख्या अस्सी है। यहां पर प्रश्न ये कह रहा है कि एक बटा चार को लीटर दूध प्राप्त हुआ, यानी कि एक लीटर का एक बटा चार प्राप्त हुआ, तो एक बटा में एक बटा चार, चार चला गया ऊपर एक के पास में, तो एक को चार से मल्टीप्लाई किया चार, और दूध कितना था? बोले सर बीस लीटर था, तो बीस को चार से मल्टीप्लाई किया तो टोटल विद्यार्थी कितने थे? बोले सर अस्सी विद्यार्थी थे। प्रश्न का आंसर सी होगा। अगला बताओ, एक उचित भिन्न और एक विषम भिन्न का गुणनफल है। प्रश्न नंबर पांच आपके सामने स्क्रीन पर है। क्या उचित भिन्न और विषम भिन्न दोनों से बड़ा होता है? उचित भिन्न और विषम भिन्न दोनों से बड़ा होता है, गलत है। उचित भिन्न और विषम भिन्न दोनों से छोटा होता है, गलत है। उचित भिन्न से बड़ा होता है तथा विषम भिन्न से छोटा होता है। प्रश्न का आंसर सी होगा। खत्म। क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर क्या होगा? C answer is the right answer होगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न बताओ भाई, यहां पर क्या पूछा है? दोनों का योगफल पूछा है। चार अंकों के अधिकतम संख्या, और न्यूनतम संख्या नौ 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 और एक दस, दस नौ सौ निन्यानवे, बी आंसर खत्म। दस नौ सौ निन्यानवे। पर्सन का आंसर क्या? बोले sir B answer is the right answer होगा। अगला बताओ भाई, एक बिंदु से होकर खींची जा सकने वाली रेखा की संख्या दो, चार, दस, अपरिमित रूप से अनेक। क्वेश्चन नंबर सात रो जवाब दो भाई सारा का सारा। अरे इसका तो सबको ही पता है, इनफाइनाइटली, अनंत, अपरिमित रूप से अनेक, इनफाइनाइट। एक घन का प्रत्येक, एक घन का प्रत्येक प्रत्येक फलक किस आकार का होता है? आयत, त्रिभुज, वर्ग, पंचभुज। आठ नंबर को आंसर दो लो, कौन रहे? क्या होता है? बोले सर ये एक फलक, एक घन का प्रत्येक फलक किसके आकार का होता है? वर्ग के आकार का होता है। न तो पंचभुज होता है, न त्रिभुज होता है, न आयत होता है। हमारे प्रश्न का आंसर क्या होगा? बोले sir C answer is the right answer होगा। अगला देखो, दो सही दो बटा तीन समकोण कोण बराबर है किसके? बोले सर दो को तीन से मल्टीप्लाई किया छह, छह में दो जोड़ा आठ, समकोण का मतलब नाइन्टी, तीन का लगाया कितनी बार? तीस बार, आठ को लगाया तीन बार, कितना बोले सर दो सौ चालीस। प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? बोले sir D answer is the right answer हो जाएगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न का जवाब देंगे जितने बालक बालिकाएं देख रहे हैं। किसी स्कूल में विद्यार्थियों का अध्ययन दस बजकर दस मिनट पर प्रारंभ हुआ और बारह बजकर पचपन मिनट पर मध्यावकाश हुआ, तो मध्यावकाश तक अध्ययन कितना हुआ? बोले सर बारह बजकर पचपन मिनट के ऊपर हमारी छुट्टी हो गई, यानी कि खेल घंटी हो गई। पहले बोलते थे ना अपन खेल घंटी, इंटरवेल है। और सुबह दस बज के दस मिनट पर आपका अध्ययन स्टार्ट हुआ, तो बोले सर पैंतालीस मिनट तो ये हो गया और दो घंटे ये हो गए, टोटली दो घंटा पैंतालीस मिनट क्लास चाली। पर्सन को आंसर के हुआ वो बोले sir C answer is the right answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा? C answer is the right answer हो जाएगा। अगला देखो भाई कि चार सर्वसम वर्गों को क्षेत्रफल दो सौ छप्पन वर्ग इकाइयों का एक आयत बनाने के लिए जोड़ा जाता है, प्रत्येक वर्ग का परिमाप क्या होगा? इंपॉर्टेंट वाला प्रश्न है भाई।
चार सर्वसम वर्गों का क्षेत्रफल क्या दे रखा है? चार सर्वसम वर्गों का क्षेत्रफल 256 है, तो एक का कितना आ जाएगा भाई? बोले सर 256 में अगर चार का भाग लगाता हूं, छह चौका चौबीस, चार चौक सोलह, चौसठ, एक की वैल्यू चौसठ है। अब मुझे एक चीज बताओ, प्रत्येक वर्ग का परिमाप आपसे पूछ रहे हैं। जब मुझे एक बात बताओ, जब यहां से मैं भुजा निकालूंगा तो भाई वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? बोले सर भुजा का स्क्वायर होता है। और यहां पर कितना देर का है? चौसठ, तो भुजा कितनी आ गई? बोले सर यहां से अगर मैं स्क्वायर हटाऊंगा तो वहां पर क्या कर दूंगा? बोले सर यहां पर आठ का स्क्वायर कितना होता है? चौसठ होता है। स्क्वायर से स्क्वायर कट किया, कितना आ गया? बोले सर भुजा मेरे पास में आठ आ गई। परिमाप क्या होता है? परिमाप होता है चार इंटू भुजा। परिमाप क्या होता है? चार इंटू भुजा होता है। चार इंटू आठ, आठ चौक कितना बोले सर? बत्तीस यूनिट होगा। प्रश्न का आंसर क्या होगा? बत्तीस इकाई होगा। हमारे प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? यही हो जाएगा। Thirty two answer is the right answer हो जाएगा। जितने बालक बालिकाएं देख रहे हैं, क्या सबका क्लियर है? यस या नो? ना समझ में आयो है तो दोबारा पूछ लियो, कोई दिक्कत को नहीं, आपने दोबारा भी क्लियर कर देंगा। पानी पिला थोड़ा सा। हाँ या ना? सगड़ा सात्यारो मामलो सेट से के। अगला प्रश्न और जवाब दे भाई। निम्नलिखित पैटर्न में अलग अगला कथन क्या है? निम्नलिखित पैटर्न में अगला कथन क्या है? एक और तीन बराबर चार। देखो यहां पर तो उतारो इस तीन को और इस वाले तीन को, और यहां पर कितना बोले गुरुजी? देखो यहां पर जो तीन था और यहां पर जोड़ा उसने कितना? तीन, तो तीन और छह कितना? नौ। फिर इस छह को उतारो, छह तीन के आगे कितना बोले गुरुजी? चार, तो छह और चार दस और चार कितना? सोलह। अब इसको यहां उतारो बोले गुरुजी दस, और दस के अंदर जोड़ो पांच, कितना बोले सर पंद्रह, दस और पंद्रह कितना बोले सर पच्चीस। पर्सन को आंसर यो है, लो भाई सी आंसर। दस प्लस पंद्रह कितना बोले सर पच्चीस, हमारे प्रश्न का आंसर होगा, यानी कि C answer is the right answer. अगला प्रश्न बताओ क्या कह रहा है कि मिलान चिन्ह निरूपण में निम्नलिखित में से कौन सा नौ प्रेक्षणों को सही रूप से निरूपित करता है? बी आंसर होगा, कंफर्म। देख लो भाई। अब बताओ प्रथम दस समप्राकृतक संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्राकृत संख्याओं का माध्य क्या होगा? बोले सर किसकी बात कर रहा है? सम की बात कर रहा है। दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस। होगी के रे भाई दस एक होगी के? बोले गुरुजी होगी दी कि दस एक, तो भाग लगाओ दस रो। बोले गुरुजी जीरो आठ और आठ और छह चौदह, चौदह और चार अठारह, अठारह और दो बीस, बीस और आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस और छह चौंतीस, चौंतीस और चार अड़तीस, अड़तीस और दो चालीस, जीरो चार छह सात आठ नौ दस ग्यारह, एक सौ दस। और भाग लगाता हूं कितना आया? बोले गुरुजी ग्यारह। तो मेरा माध्य कितना आ गया बेटा? बोले सर ग्यारह अपना माध्य आ जाएगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है करेक्ट आंसर। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर सोलह, बताओ भाई आंसर फटाक से क्या होगा मेरे भाई, जितने भी साथी देख रहे हैं सुन रहे हैं, क्या सबका आंसर आना चाहिए भाई? नहीं समझ में आए तो दोबारा पूछ लेना। बताओ प्रश्न क्या कह रहा है कि कक्षा पांच का एक छात्र हरमन एक वर्ग के गुण समझ समझा पाता है, किंतु वर्गों, आयतों एवं समांतर चतुर्भुज के बीच के संबंधों की व्याख्या नहीं कर पाता। वेन हेले के ज्यामितीय चिंतन के सिद्धांत के अनुसार हरमन चिंतन के किस स्तर पर है? बोले सर आपने बताया था विश्लेषण एनालिसिस किस चिंतन पर है? हमारे D option is the right answer हो जाएगा, यहां पर क्यों हो जाएगा वो भी जान लो। वेन हेले ने ज्यामितीय चिंतन के पांच स्तर दिए थे। जीरो लेवल चक्षुकरण का है, इसमें बच्चा सिर्फ आकृतियों के आकार पर वस्तुओं को पहचानता और वस्तुओं का वर्गीकरण करता है, जैसे समोसे की आकृति को देखकर त्रिभुज बताता है और रोटी की आकृति को देखकर वर्त बताता है और बिस्किट की आकृति को देख के क्या बताता है, आयत बताता है। लेवल फर्स्ट, इसमें बच्चा वस्तुओं को उनके गुणों के आधार पर वर्गीकरण कर पाता है और अंतर को जान जान पाता है, जैसे वर्ग और आयत में अंतर करना शुरू कर देता है। इसमें बच्चा आकृतियों की समानता के साथ आधार पर संबंध बनाना शुरू कर देता है, जैसे वर्ग को उसी वर्ग की आकृति में जोड़कर आयत बनाना जाएगा। तीसरा क्या कह रहा है, इसमें बच्चा आकृतियों के सूत्र बनाना शुरू कर देता है। और चौथा क्या है, इसमें बच्चा अपनी ज्यामितीय चिंतन के आधार पर वस्तुओं का निर्माण करने लगता है। प्रश्न अनुसार कक्षा पांच का एक छात्र हरमन एक वर्ग के गुण गुण समझ पाता है, किंतु वर्गों, आयतों एवं समांतर चतुर्भुज के बीच के संबंधों की व्याख्या नहीं कर पाता है। वेन हेले ज्यामितीय चिंतन विश्लेषण स्तर पर है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह बताओ भाई क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से किन का गणितीय सत्यों को स्थापित करने के लिए अधिकतर उपयोग होता है? किसका उपयोग होता है भाई? क्या प्रयोग का होता है? नहीं होता है। क्या सत्यापन का होता है? नहीं होता है। किसका होता है कि तार्किक विवेचन का और अभिगृहीतों का होता है। सी और डी होगा। प्रश्न का आंसर क्या होगा? बोले सर डी आंसर होगा। हमारे सत्रह नंबर प्रश्न का आंसर क्या होगा? डी आंसर होगा। क्यों होगा? कि गणितीय सत्यों को स्थापित करने के लिए अधिकतर उपयोग तार्किक विवेचन का तथा अभिगृहीतों का उपयोग होता है। गणित में तार्किक विवेचन का अर्थ गणितीय अवधारणाओं को परिभाषित करने में किया जाता है, जबकि अभिगृहीतों का अर्थ गणित में अभिगृहित समय सिद्ध को कहते हैं, जिसमें हम उसको सही सिद्ध कर सकते हैं लेकिन स्वयं से सिद्ध मानते हैं। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा गणित का अधिगम करते हुए सौंदर्य परक मूल्यों के विकास के सहायक है? क्या कह रहा है कि विद्यार्थियों को अधिक प्रश्नों को हल करने के लिए अवसर प्रदान करना, गलत कह रहा है। विभिन्न कलाओं, वास्तुकला और रंग रैलियों में गणित का उपयोग अन्वेषण करना, बिल्कुल मामला बैठ रहा है भाई साहब यहां पर। अगला क्या कह रहा है, विद्यार्थियों के उनके आसपास की गणितीय स्थितियों की जांच करने और अपने स्वयं के प्रश्न बनाने के अवसर प्रदान करना, बिल्कुल बी और सी सही है भाई। क्या है बोले सर बी और सी अपना प्रश्न और आंसर हो जाएगा, C answer is the right answer, जो कि क्वेश्चन का क्या है करेक्ट आंसर। अगला बताओ भाई नेक्स्ट, कि गणित का अधिगम करते हुए सौंदर्यपरक मूल्यों के विकास के लिए सहायक कथन निम्नलिखित है। विद्यालय विभिन्न कलाओं, वास्तुकला और रंगरेलियों में गणित का उपयोग का अन्वेषण करना, विद्यार्थियों को उनके आसपास की गणितीय स्थितियों को जांच करने और अपने स्वयं प्रश्न बनाने के अवसर प्रदान करना। अतः विकल्प तीसरा सही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस बताओ भाई।
कि व्यक्तियों का उनके स्वयं के पिछले प्रदर्शन या स्कोर के सापेक्ष उनके प्रदर्शन या अंकों की तुलना की जाती है। बेंचमार्क असेसमेंट नहीं, अपसेटिव असेसमेंट लग रहा है, मानदंड संदर्भित आकलन, सामान्य संदर्भित आकलन में भाई बी आंसर होगा। क्या आंसर होगा? बी आंसर होगा। क्यों होगा वो भी जान लो। इप्सेटिव असेसमेंट छात्र की प्रगति का मूल्यांकन करने का एक तरीका है जिसमें मूल्यांकन और फीडबैक प्रथाओं की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल होती है। अतः व्यक्तियों का उनके स्वयं के पिछले प्रदर्शन या स्कोर के सापेक्ष उनके प्रदर्शन या अंकों की तुलना इप्सेटिव आकलन में की जाए, जबकि बेंचमार्क आकलन एक परीक्षण या अन्य मूल्यांकन का है जो पूरे विषय वर्ग अंतराल पर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 के निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर के गणित में आकृतियों का परिचय कराने का मुख्य उद्देश्य हो सकता है? कि दृश्यकरण कौशल का विकास, मामला गंभीर। दृश्यकरण कौशल का विकास तो सही तो है, दृश्यकरण कौशल का विकास मुख्य उद्देश्य पूछ रहा गणित के प्राथमिक स्तर के, तो दूसरा कौन सा दिक्कत से स्थान संबंधी विवेचन कौशल का विकास सही है। आकृतियों के नाम याद करना गलत है। सही विकल्प का चयन कीजिए, बी आंसर होगा भाई, ए और बी। कौन सा आंसर होगा? बोले सर ए और बी हमारे प्रश्न का आंसर होगा, जो कि क्वेश्चन का क्या है, एक करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न बताओ भाई कि प्राथमिक स्तर के गणित में आकृतियों का परिचय कराने का मुख्य उद्देश्य दृश्यकरण कौशल का विकास करना तथा दिक्कत स्थान संबंधी विवेचन कौशल का विकास करना आदि हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 21 आपरा सामान्य स्क्रीन पर लाग्यो है भाई, प्रश्न बताओ।
क्या आंसर होगा मेरे भाई? कि प्राइमरी स्कूल गणित शिक्षण एवं अधिगम हेतु निम्नलिखित में कौन सी वस्तु वस्तुओं का संसाधन कक्ष में होना आवश्यक है? बोले गुरुजी मामलों बैठक को चार्ट, पुस्तक और गणन सारणी होना जरूरी है पुस्तकालय में या स्कूल के अंदर संसाधन होने जरूरी है गणित शिक्षण के लिए। स्टेशनरी वस्तु जैसे पेन, पेंसिल, रूलर इत्यादि, ये तो मामला जरूरी नहीं है। क्या कह रहा है कि मूर्त शिक्षण अधिगम सामग्री जैसे गणित माला, टेनग्राम, त्रिविम आकृति, जियो बोर्ड, ब्लॉक, टाइल्स इत्यादि होना जरूरी है, बिल्कुल होना चाहिए भाई। सूची पत्र, शिक्षक पत्रिकाएं तथा शिक्षक शिक्षिकाओं के पढ़ने हेतु अन्य सामग्रियां, तो हमारे प्रश्न का आंसर होगा ए, सी और डी, यानी कि इसका मतलब होगा D answer is the right answer. अगला देखो भाई नेक्स्ट, कि प्राइमरी स्कूल गणित शिक्षण एवं अधिगम हेतु निम्नलिखित वस्तुओं का संसाधन कक्ष में होना आवश्यक है। चार्ट, पुस्तकें और गुणन सारणी, मूर्त शिक्षण अधिगम सामग्री जैसे गणित माला, टेनग्राम, त्रिविमीय आकृति, जियो बोर्ड, ब्लॉक, टाइल्स इत्यादि। सूची पत्र, शिक्षक पत्रिकाएं तथा शिक्षक शिक्षिकाओं के पढ़ने हेतु अन्य सामग्रियां, विकल्प डी आंसर। अगला बताओ भाई क्वेश्चन नंबर बी बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस, कक्षा पांच का एक विद्यार्थी विभिन्न ज्यामितीय आकृतियों को उनके गुणों और विशेषताओं के अनुसार पहचान सकता और समूहीकरण कर सकता है। निम्नलिखित में कौन सा संज्ञानात्मक कौशल सर्वाधिक उपयुक्त रूप से बच्चे के उपयुक्त कार्यों को पूरा करने में सहायता करता है? आगमन, उत्क्रमणीयता, अपगठन कौन सा कर सकता है? बोले सर वर्गीकरण पूरा कर सकता है। प्रश्न नंबर 22 का आंसर क्या होगा? वर्गीकरण होगा। क्यों होगा? कक्षा पांच का एक विद्यार्थी जो विभिन्न ज्यामितीय आकृतियों को उनके गुणों और विशेषताओं के अनुसार पहचान सकता है, इस प्रकार का संज्ञानात्मक कौशल वस्तुओं का वर्गीकरण कार्य को पूरा करने में सहायता करेगा। क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, बताओ भाई आंसर क्या होगा, बताओ भाई।
निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को दैनिक जीवन में मुद्रा अवधारणा के शिक्षण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला ऑप्शन है भूमिका निर्वहन आयोजित करना, समीप के बाजार जाकर विभिन्न प्रकार के मुद्रा परिवर्तन के नियमों के शिक्षण द्वारा कलन विधि का उपयोग करना। क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर देंगे सभी साथी मिलकर के एक साथ आंसर देंगे। बोले सर यहां पर देखो भूमिका निर्वहन आयोजित करना और समीप के बाजार जाकर किसका है? यह प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों के दैनिक जीवन मुद्रा अवधारणा न तो आपका सी है न डी है। कौन सा आंसर होगा? बोले सर ए और बी हमारे प्रश्न का आंसर होगा। क्यों होगा वो भी जान लेते हैं। प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को दैनिक जीवन में लिए सर्वाधिक उपयुक्त विधि निम्नलिखित है। भूमिका निर्वहन आयोजित करना, जैसे एक व्यक्ति द्वारा मुद्रा को सही तरह से मैनेज कर खर्च करना एक भूमिका के रूप में बच्चों को दिखाता है। बच्चों को बाजार ले जाकर वहां की गतिविधियों के से परिचय कराकर मुद्रा का सदुपयोग करने की अवधारणा प्रदान करता है। अगला देखो क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस नंबर क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सभी त्रिभुज समबाहु त्रिभुज का निषेध है? यह गलत है कि सभी त्रिभुज समबाहु त्रिभुज हैं, सही तो बात कर रहा है। एक त्रिभुज मौजूद है जो कि एक समबाहु त्रिभुज नहीं है, बिल्कुल सही है। सभी समबाहु त्रिभुज त्रिभुज हैं, गलत बात है। कौन सा होगा? बोले सर ए और बी हमारा सही होगा, जो कि क्वेश्चन क्या है 24 का करेक्ट आंसर ए होगा। Correct answer A option is the right answer. क्यों होगा? यह कथन, कथन सभी त्रिभुज समबाहु त्रिभुज का निषेध है, यह गलत है कि सभी त्रिभुज समबाहु त्रिभुज है। एक त्रिभुज मौजूद है जो एक समबाहु त्रिभुज नहीं है। निषेध का अर्थ है अवज्ञा के समरूप होता है, जैसे ऐसा नकारात्मक कथन जो सकारात्मक के विपरीत हो। क्वेश्चन नंबर 25 बताओ भाई।
क्वेश्चन नंबर 25 को आंसर देला सारा साथी मिलर, अगला सगला साथी मिलर देला आप। कि एक बालिका व्यक्त करती है यदि रेखा ए बी रेखा सी डी से छोटी है और रेखा सी डी रेखा ई एफ से छोटी है तब रेखा ए बी रेखा ई एफ से छोटी होगी। पहला ऑप्शन है भाई साहब आपके सहचारी गुणधर्म, क्रम विनिमय गुणधर्म, सहकारिता गुणधर्म, संरक्षण गुणधर्म। तो 25 नंबर प्रश्न को आंसर क्या हो जाएगा बताओ। बोले गुरुजी संक्रामिता गुणधर्म, सी आंसर होगा। क्या होगा? सी। कैसे होगा? संक्रामिता का अर्थ है मैंने अभी बता ही दिया आपको। क्वेश्चन नंबर 26 बताओ भाई। कक्षा एक के बच्चों की गिनती और अंक के अवधारणा के शिक्षण हेतु निम्नलिखित में कौन सा खेल विधि का एक उदाहरण है? क्वेश्चन नंबर 26। शिक्षक शिक्षिका बच्चों को खेल के मैदान में लेकर जाए और उन्हें गिनती का पाठ करवाए, क्या ये सही है? बोले गुरुजी यान को कौन सो नियम है जो शिक्षक शिक्षिका ने कठे ले जावे। शिक्षक शिक्षिका बच्चों को खेल के मैदान में ले जाकर गिनती सिखाए, खेल सिखाएगा वहां पर गिनती थोड़ी सिखाएगा। बच्चों को कुछ भी खेलने की अनुमति दे क्योंकि ये अंकों के ज्ञान को और गणन कौशल को बढ़ावा देता है, ऐसे कोई <laughs> मजाक थोड़ी है। शिक्षक शिक्षिका मूर्त वस्तुओं जैसे पत्थर के टुकड़े, टोकन, मोती आदि का उपयोग करे और बच्चों को निर्देशानुसार इन वस्तुओं को खेलने की अनुमति दे, बिल्कुल सही बात है। शिक्षक शिक्षिका अंक चार्ट का उपयोग करे और संकेतक पॉइंटर का उपयोग करते हुए कक्षा में बैठे सभी दिखाए, गलत बात है। कक्षा एक के बच्चों को गिनती और अंक की अवधारणा शिक्षण हेतु शिक्षक शिक्षिका को मूर्त वस्तु जैसे पत्थर के टुकड़े, टोकन, मोती आदि का उपयोग करके बच्चों के निर्देशानुसार इन वस्तुओं को खेलने की अनुमति देना खेल विधि का उदाहरण तथा बच्चे जब किसी वस्तु को प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं तो क्या होगा? सी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस बताओ भाई।
पाठ्य योजना शिक्षण के किस चरण से संबंधित है? प्री एक्टिव से संबंधित है। प्रश्न का आंसर पहला ही हो जाएगा, इंटरैक्टिव, पोस्ट एक्टिव, इंटरैक्टिव और पोस्ट एक्टिव कौन सा होगा? पहला ऑप्शन होगा प्री एक्टिव। क्यों होगा कि पाठ्य योजना का संबंध शिक्षण प्रक्रिया के पूर्व विषय वस्तु को सुव्यवस्थित ढंग से प्रदर्शित करने की योजना है, जिसे हम प्री एक्टिव चरण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस बताओ भाई, परमाओ भाई क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। एक प्राथमिक स्तर की गणित शिक्षिका अपनी कक्षा में विद्यार्थियों के भिन्न भिन्न समूह को वर्ताकार टुकड़े, कट आउट्स, आयताकार पट्टियां बांट देती है। तब वह उनको सामग्री का उपयोग कर निम्नलिखित प्रश्न को हल करने को कहती है। कौन से भिन्न का जोड़ एक बटा दो होगा? तो यहां पर कह रहा है ऐसे प्रश्नों को हतोत्साहित करना चाहिए क्योंकि ये भिन्न से संबंधित भ्रांतियों की ओर ले जाते हैं। गलत बात। ऐसे प्रश्नों को हल करना बच्चों के लिए इस स्तर पर अत्यधिक कठिन है। गलत बात। ऐसे प्रश्नों को प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि ये अनेक उत्तरों की ओर ले जाता है। बिल्कुल मेरे भाई, आंसर सी होगा। ऐसे प्रश्नों को हतोत्साहित करना चाहिए क्योंकि अनेक उत्तरों का गठित गणित में कोई स्थान नहीं होता। आंसर गलत। कौन सा होगा? बोले गुरुजी सी आंसर वेलो को, सी फॉर चोर, मतलब C answer is the right answer भी होगा। ज्यादा लगभग लगभग सी वाला ऑप्शन क्यों बैठ रहा है भाई? एक प्राथमिक स्तर की गणित शिक्षिका अपनी कक्षा में विद्यार्थियों के भिन्न भिन्न समूह को वर्ताकार टुकड़े, आयताकार पट्टियां बांट देती है। तब वह इन सामग्रियों को उपयोग कर निम्नलिखित प्रश्नों को हल करने को कहती है, जैसे कौन से भिन्नों का जोड़ एक बटा दो होगा। इस प्रकार के प्रश्नों को इस शिक्षक द्वारा प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि ये अनेक उत्तरों की ओर ले जाता है। अगला बताओ भाई, क्वेश्चन नंबर उनतीस, क्वेश्चन नंबर उनतीस, किसी क्रियाकलाप को करने के लिए गणित की कक्षा में बच्चों को कुछ लकड़ी के टुकड़े दिए। बच्चों ने निम्नलिखित कथन प्रस्तावित किए, मेरी गणित की पुस्तक का भार दो टुकड़ों के से अधिक किंतु तीन टुकड़ों से कम है। मेरी पेंसिल बॉक्स का भार लकड़ी के दो टुकड़ों से कम कुछ कम है। उपयुक्त क्रियाकलाप का उद्देश्य विद्यार्थियों को सर्जनात्मक कार्य में व्यस्त रखना जब शिक्षक व्यस्त है। अरे तेरी, ऐसा कोई काम थोड़ी है इसमें। भारों के योग के अवधारणा को सुदृढ़ करना नहीं मेरे भाई।
भार मापन के लिए इकाइयों का परिवर्तन की अवधारणा से परिचय करवाना नहीं मेरे भाई। भार मापने की अवधारणा का परिचय देने के लिए आधार बनाना, सबसे पहले आधार जरूरी है, उसके बाद में उसके ऊपर आप बिल्डिंग खड़ी करो वो गिरेगी नहीं। लेकिन अगर आपने अच्छे से नींव नहीं, आपकी आधार जो उसको मजबूत नहीं किया तो कुछ नहीं कर पाओगे। क्या कह रहा है कि एक शिक्षक गणित को कक्षा में बच्चों को कुछ लकड़ी के टुकड़े दिए, इस प्रकार बच्चों ने निम्न प्रक्रिया में मेरी गणित की पुस्तक का भार दो टुकड़ों से अधिक किंतु दो टुकड़ों से कम है। मेरे पेंसिल बॉक्स का भार लकड़ी के दो टुकड़ों से कुछ कम है। एक शिक्षक इस प्रक्रिया द्वारा भार मापने की अवधारणा का परिचय देने के लिए आधार बताता है। क्वेश्चन नंबर 25 आज का लास्ट और एंड फाइनल प्रश्न है। बताओ भाई प्रश्न का आंसर के वैलो। निम्नलिखित में से आकलन की कौन सी तकनीक गणित में रचनात्मक आकलन का हिस्सा नहीं है? क्वेश्चन नंबर 30 में कौन सा नहीं है? सत्तर अंत परीक्षा का हिस्सा नहीं है। निम्नलिखित में आकलन की कौन सी तकनीक गणित में रचनात्मक का हिस्सा नहीं है? तो ये वाला नहीं है, टर्म एंड एग्जामिनेशन वाला नहीं है, सत्तर अंत परीक्षा का नहीं है। क्यों नहीं है? कि रचनात्मक आकलन एक नियोजित सतत प्रक्रिया जिसका उपयोग छात्रों की प्राप्ति में सुधार के लिए शिक्षण और अधिगम की गतिविधियों को संशोधित करने के लिए अधिगम की प्रक्रिया के दौरान शिक्षकों द्वारा नियोजित औपचारिक और अनौपचारिक मूल्यांकन प्रक्रिया। इस प्रकार उपयुक्त प्रश्न अनुसार गणित में रचनात्मक आकलन का हिस्सा पोर्टफोलियो, रूबिक्स और अवलोकन है, जबकि सत्तर सत्र अंत परीक्षा रचनात्मक आकलन का हिस्सा नहीं है क्योंकि यह सत्र के अंत में पूर्व अध्ययन का परीक्षण है। तो बिल्कुल मेरे नौजवान विद्यार्थियों, आज का सेशन देखो मैंने रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए डाला है। आशा और उम्मीद करता हूं, देखो एक तो आपका समय बचा होगा आज, आज आपने 60 क्वेश्चन किए होंगे एक घंटे में, और रोजाना अपन करते हैं 30 क्वेश्चन एक घंटे में, इसका मतलब फायदा तो मिलता है। और आप लोगों ने जो आज के सेशन में प्यार दिया, मान दिया, सम्मान दिया, उसके लिए सभी साथियों को बिल्कुल दिल की गहराइयों से बिल्कुल बारंबार प्रणाम करता हूं। तो सभी साथी मिलकर मेरे भाई कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा। सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। आप लोगों के मैसेज का इंतजार रहेगा, जितने बालक बालिकाएं मैसेज करते हैं उन सभी का मैं हमेशा रिप्लाई देता हूं। और आप लोग मैसेज कर देते हैं तो उस भाई साहब एक एनर्जी जो होती है वो तीव्र गति से, बिल्कुल पूछो मत। तो आज के सेशन को मैं यहीं पर एंड करता हूं, बाकी की चर्चा करेंगे कल के सेशन में। सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद सभी को।